तो गाइस जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि मोटरसाइकिल एंथुसियास्ट के लिए फेस्टिवल सीजन है वो ऑलरेडी चल रहा है। एक से बढ़कर के एक इतने शानदार शानदार प्रोडक्ट्स आ रहे हैं कि सारा मार्केट कंफ्यूज हो रखा है कि कौन सी मोटरसाइकिल है वो बेटर पैकेज डिलीवर करती है। एंड इसी कंफ्यूजन को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए अब इटालियंस भी आ चुके हैं। जी हाँ, aprilia ने अपनी RS 457 को रिवील कर दिया है। एंड मैं पहले ही आपको एक स्पॉइलर दे देता हूँ, ये मोटरसाइकिल डेफिनेटली कंफ्यूजन है उसको एक अलग लेवल पर लेकर के जाने वाली है। एंड ऐसा क्यों है वही इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो में मैं आपको सारी इंफॉर्मेशन इस मोटरसाइकिल के बारे में जो कि अभी करंटली मार्केट में अवेलेबल है वो बताने वाला हूँ। साथ ही साथ मेरे एक्सपीरियंस से ये मोटरसाइकिल कहाँ पर स्टैंड करती है, क्या-क्या इसमें खूबियाँ हैं, क्या-क्या इसमें कमियाँ हैं, उनकी बात होने वाली है। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा देखें। And with that being said, अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधा अपना जो टॉपिक है उसकी तरफ मूव ऑन करते हैं।
बट उससे पहले बात करते हैं इस वीडियो के स्पॉन्सर की, जो कि हैं Carpium bike scanner. So basically Carpium bike scanner की हेल्प से आप अपनी बाइक को प्रॉपरली स्कैन कर सकते हैं, उसके कोड्स हैं उनको डायग्नोज कर सकते हैं, रीसेट कर सकते हैं, सर्विस रीसेट कर सकते हैं एंड साथ ही साथ जो लाइव डेटा है बाइक का उसको भी आप एक्सेस कर सकते हैं।
एंड अभी चल रही है इनकी फेस्टिव सीजन सेल, जिस पर इनके सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर आपको फ्लैट 20% का डिस्काउंट वो देखने को मिलने वाला है। सो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, do check it out. And अभी बैक टू द वीडियो. ऑलराइट, तो सबसे पहले बात करते हैं डिजाइन डिपार्टमेंट की। एंड डिजाइनिंग में इटालियंस को कोई भी बीट नहीं कर सकता है, चाहे उनकी सुपर कार्स उठा करके देख लीजिए, चाहे उनकी सुपर बाइक्स उठा करके देख लीजिए। इस जमाने में जहां पर ऐसे ऐसे डिजाइन आ रहे हैं जो कि आपको शायद ही पसंद आएंगे, जनरली या तो लोग उनसे बहुत ज्यादा मोहब्बत करने लग जाते हैं या फिर बहुत ज्यादा नफरत करने लग जाते हैं। इटालियंस अभी भी ऐसे डिजाइन बना करके ले आते हैं जो कि सबको, लगभग सबको पसंद आ जाते हैं। तो डिज़ाइन डिपार्टमेंट में ये मोटरसाइकिल बिल्कुल भी एक्सेप्शन नहीं है। प्योर इटालियन जो लुक है वो आपको इस मोटरसाइकिल में देखने को मिलता है। फ्रंट से लेकर के बैक तक side panels, everything speaks Italian. And ये एक ऐसी मोटरसाइकिल है जिसको अगर आप सड़क पर लेकर के निकलते हैं तो डेफिनेटली लोग मुड़ मुड़ करके देखेंगे। एंड इसमें वो एक बिग बाइक फील भी मौजूद है, क्योंकि ये अपने एल्डर सिबलिंग से हैवीली इंस्पायर्ड है, लाइक 660 या फिर आर एस वी फोर। तो इसलिए डिज़ाइन डिपार्टमेंट में 10 में से 10 नंबर हैं। अगर एक छोटी सी निटपिक मुझे करनी हो तो I would say कि इसका जो आर एच कवर है वो थोड़ी सी रेट्रो वाइब देता है। एंड उस रेट्रो वाइब का और कहीं पर भी इस मोटरसाइकिल के डिज़ाइन में जिक्र नहीं है, तो वो एक आउट ऑफ द प्लेस चीज़ लगती है। लेकिन वो ऐसा कुछ नहीं है जिसके मैं नंबर काटना चाहूँगा, तो इसलिए डिज़ाइन वाइज सॉर्टेड है मोटरसाइकिल। अब डिज़ाइन की बात हो गई तो उसके बाद में बात आती है राइड एंड हैंडलिंग की। तो सबसे पहला जो इस मोटरसाइकिल में एक यूनिक एडिशन है वो है इसकी चैसी। इसमें आपको ऑल एल्यूमिनियम चैसी देखने को मिलती है। जनरली इसके कंपेटिटर्स में आपको स्टील की चैसी देखने को मिलती है। तो ये इसकी जो लाइट वेटनेस है उसमें कहीं ना कहीं एक अच्छा खासा एड ऑन है। लेकिन जो चीज़ इसके कंपटीशंस में ज़्यादा बेटर है वो है स्विंग आर्म। इस मोटरसाइकिल में इस वेबसाइट के अकॉर्डिंग तो आपको स्टील की स्विंग आर्म देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी स्ट्रेंज चीज़ लगी मुझे। जनरली इस सेगमेंट की मोटरसाइकिल में या फिर इवन इससे नीचे वाले सेगमेंट की मोटरसाइकिल्स में भी आपको एल्यूमिनियम स्विंग आर्म्स हैं वो देखने को मिल जाती हैं, लेकिन इसमें इन्होंने जो स्टील की स्विंग आर्म है वो दी है। हालांकि इसका जो वेट है उसमें कोई भी कंप्लेंट नहीं है। इसका ड्राई वेट 159 किलोज है और अगर आप उसमें 11 किलो के समथिंग और ऐड ऑन कर देते हो तो एक हाफ टैंक के समथिंग का आपको वेट वेट मिल जाता है, जो कि 170 केजी होता है। और इसकी पावर और इसकी कैटेगरी के हिसाब से ये मोटरसाइकिल लाइट वेट में कंसिडर होती है, तो इसलिए वेट के हिसाब से स्विंग आर्म में कोई भी डिसएडवांटेज नहीं है। लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि अगर स्विंग आर्म भी एल्यूमिनियम की होती तो इसका वेट और भी तो कम हो सकता था, बट ठीक है यार, जो भी है अब क्या बच्चे की जान लोगे। साथ ही साथ जो सस्पेंशन है फ्रंट में आपको अपसाइड डाउन देखने को मिलती है, रियर में आपको मोनोशॉक देखने को मिलता है और दोनों में ही आपको प्री लोड की जो एडजस्टेबिलिटी है वो देखने को मिल जाएगी। जनरली पीछे की सस्पेंशन में तो आपको प्री लोड एडजस्टेबिलिटी देखने को मिल जाती है, लेकिन फ्रंट की सस्पेंशन है उसमें इंडियन वेरिएंट्स में स्पेशली एडजस्टेबिलिटी है वो कॉस्ट कटिंग के लिए मैन्युफैक्चरर्स निकाल लेते हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं करा गया है। रिम साइज इसका 17 इंचेस रहने वाला है। टायर इसमें आपको फ्रंट में 110 का मिलने वाला है एंड पीछे 150 का, जो कि सेगमेंट में स्टैंडर्ड है। साथ ही साथ इंडियन वेरिएंट में आपको यूरो ग्रिप के टायर्स देखने को मिलने वाले हैं, जिनको टेस्ट करे बिना मैं ज़्यादा कुछ उनके बारे में कह नहीं सकता। ब्रेकिंग डिपार्टमेंट में फ्रंट में आपको फोर पिस्टन का कैलिपर देखने को मिल जाएगा बाइब्रे का, जो कि ब्रेम्बो की एक इकोनॉमिकल यूनिट है, एंड पीछे आपको सिंगल पिस्टन देखने को मिलेगा सेम बाइब्रे का। लेकिन जो डिस्क प्लेट है फ्रंट में वो 320 mm है एंड पीछे वो 230 mm है। तो ब्रेकिंग अच्छी है, लेकिन कुछ एक्सेप्शनल देखने को नहीं मिला। लाइक कैलिपर बेटर होता या फिर मास्टर सिलेंडर बेटर होता तो कैसी रहेगी ब्रेकिंग वो अगेन चला करके टेस्ट करके ही पता लग सकता है। लेकिन I would say कि सेटअप काफ़ी अच्छा है एंड इस वेट की मोटरसाइकिल में ये सेटअप पहले भी रहा है जिसमें जो ब्रेकिंग है वो अच्छी रही है, तो इसके साथ भी ब्रेकिंग में I think ज़्यादा कोई शिकायत है वो नहीं आनी चाहिए। उसके बाद में इसकी जो सीटिंग पोजीशन है वो इनकी वेबसाइट के अकॉर्डिंग एक 50-50 कॉम्प्रोमाइज़ है, मतलब वो ना ज़्यादा सुपर स्पोर्ट रखी गई है और ना ही ज़्यादा कम्यूटरिश या फिर ट्यूरिंग फ्रेंडली रखी गई है। तो आपको एक सेमी स्पोर्ट जो सीटिंग पोजीशन है, मतलब सेमी एग्रेसिव सीटिंग पोजीशन देखने को मिलने वाली है। डुअल channel एबीएस आपको इसमें स्टैंडर्ड देखने को मिलने वाला है
और वो एक जनरल नॉर्म हो चुका है, तो आई थिंक उसके बारे में ज़्यादा बात ना करेंगे तो भी चलेगा। उसके अलावा अब जब इलेक्ट्रॉनिक्स की बात आई रही है तो सारी जो इलेक्ट्रिकल चीज़ें हैं उनकी भी बात कर लेते हैं। एंड शुरुआत करते हैं इसकी हेडलाइट से। तो इसकी हेडलाइट है वो ऑल एलईडी यूनिट है। इसमें आपको D R Ls, low beam, high beam सारी चीज़ें एलईडी मिलने वाली हैं। एंड एक जो प्यारी चीज़ मुझे लगी वो ये कि इसमें इंडिकेटर्स हैं वो आपकी हेडलाइट में डी आर एल्स में ही बिल्ट इन हैं, तो इसलिए जो फ्रंट का डिज़ाइन है वो काफ़ी क्लीन निकल करके आता है, क्योंकि जो इंडिकेटर्स हैं वो फेयरिंग में साइड में से प्रोट्रूड नहीं कर रहे होते हैं। आपको एक प्रॉपर टीएफटी डिस्प्ले मिलने वाली है जो कि कलर्ड है, जिसका स्क्रीन साइज आपको 5 इंचेस का देखने को मिलने वाला है। एंड उसमें काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन है जिसकी हम जस्ट अभी बात करेंगे। उससे पहले जो बात मैं करना चाहूँगा वो रहेगी कि इसके जो स्विचेस हैं वो बैकलिट हैं, जो कि रात में काफ़ी प्रीमियमनेस जो मोटरसाइकिल राइडिंग है उसके एक्सपीरियंस में ऐड करता है। अब अगर बात करी जाए इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो इसमें सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा कि आपको 3 राइडिंग मोड्स देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही साथ आपको 3 लेवल का ट्रैक्शन कंट्रोल देखने को मिलने वाला है, जिसको यहाँ पर एटीसी नाम से रिजेंबल करा गया है, aprilia ट्रैक्शन कंट्रोल। उसके अलावा आपको अलग-अलग लेआउट देखने को मिलने वाले हैं, अगर मैं सही हूँ तो। स्पीडोमीटर का अलग-अलग मोड्स में अलग-अलग लेआउट रहेगा। तो अगर आप लेट्स सपोज हाईवे क्रूजिंग कर रहे हैं तो उसके हिसाब से आपको इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी, एंड अगर आप ट्रैक राइडिंग या फिर अग्रेसिव राइडिंग कर रहे हैं तो उसके हिसाब से आपको इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। तो ओवरऑल आपका जो राइडिंग एक्सपीरियंस है वो कहीं ना कहीं ये जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है ये डेफिनेटली इंप्रूव करने वाला है। एंड अब बात कर लेते हैं और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन की, तो इसमें देख करके पता लग रहा है कि इसमें आपको स्मार्टफोन कनेक्टिविटी एंड साथ ही साथ जो टर्न बाई टर्न नेविगेशन या फिर किसी भी टाइप की मैप से रिलेटेड कनेक्टिविटी है वो भी देखने को मिलने वाली है। उसके अलावा भी जो डिस्प्ले है वो स्पोर्ट मोड में दिखा रखी है इस पर्टिकुलर फोटो में, जिसमें सबसे पहले ऊपर दे रखा है सर्विस इंटरवल, तो 1000 किलोमीटर्स के बाद में इसकी सर्विस है। तो मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि इसकी जो फर्स्ट सर्विस है वो 1000 किलोमीटर्स के अराउंड होने वाली है, उसके आगे का भी कुछ पता नहीं है। नीचे की साइड आपको coolant temperature proper degree Celsius में देखने को मिलेगा, तो जो नर्ड्स हैं उनके लिए ये काफ़ी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन हो जाएगी। नीचे आपको बैटरी की जो प्रॉपर वोल्टेज है वो देखने को मिल जाती है। उसके नीचे आपको जो आपकी फ्यूल रेंज है वो दे रखी है, एंड नीचे आपको जो टैंक में कितना फ्यूल है वो दिखा रहा है। यहाँ पर ये जो येलो कलर का सिग्नल है ये साइड स्टैंड इंडिकेटर का है, if I am not wrong. उसके बगल में आपको कोल्ड लिखा हुआ दिख रहा है। तो ये तीन मोड्स आई थिंक इसमें आपको देखने को मिलने वाले हैं। मतलब ये आपका इंजन का टेम्परेचर या फिर कूलेंट का जो टेम्परेचर है वही दिखा रहा है, लेकिन ये आपको इस वे में दिखा रहा है जैसे अभी कोल्ड दिखा रहा है। एंड एक और मोड में मैंने देखा था कहीं पर, उसमें ओके लिखा हुआ आ रहा था आई थिंक. तो उसका मतलब ये है कि मोटरसाइकिल अपने ऑप्टिमम टेम्परेचर पर पहुंच चुकी है। अब आप उसको रफ यूज़ कर सकते हैं, आप उसको all the way red line तक रेव कर सकते हैं, हाई स्पीड राइडिंग कर सकते हैं, मतलब engine को आप स्ट्रेस में डाल सकते हैं। लेकिन जब ये कोल्ड लिखा हुआ है that means कि आपको engine के साथ थोड़ा सा जेंटल रहना है जब तक वो अपने ऑप्टिमम टेम्परेचर पर नहीं पहुंच जाता। उसके बगल में आपको जो आउटसाइड टेम्परेचर है, मतलब जो इन्वायरमेंट का टेम्परेचर है, वो शो करने वाला है। एंड नीचे जो टाइम है आई थिंक वो मेंशन कर रखा है। इंफॉर्मेशन सिर्फ इतनी है क्योंकि इनकी वेबसाइट पर और किसी भी टाइप की इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की फोटो अवेलेबल नहीं है, बट आई थिंक स्टिल मैंने मेरा बेस्ट करा है इसकी जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो एक्सप्लेन करने की। एंड अगर सबसे प्यारी चीज़ मुझे इस मोटरसाइकिल में कुछ लगी है तो वो इसका ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ही लगा है, क्योंकि ये बहुत ही ईजी टू रीड है, ये ऐसे भर नहीं रखा। मतलब कुछ इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर नहीं होते जो एक साथ आपको बहुत सारी चीज़ें बता रहे होते हैं, आप खुद कंफ्यूज हो जाते हो कि यार ये क्या है। तो वैसा मुझे ये नहीं लगा, काफ़ी प्यारी यूनिट लगी। एंड साथ में मुझे लगता है कि इसके साइड में आपको जो टेलटेल लाइट्स हैं वो देखने को मिल जाएंगी, आपकी चेक engine लाइट वगैरह, लो ऑयल प्रेशर एंड जो भी रहेंगी। एंड इसमें जो क्विक शिफ्टर है वो भी आपको ऑप्शनल देखने को मिल जाएगा, तो आई थिंक आप एक्स्ट्रा पैसे देकर के क्विक शिफ्टर है उस पर भी ऑप्ट कर सकते हैं। हालांकि अगर मुझे ये बाइक खरीदनी हो तो मैं क्विक शिफ्टर के एक्स्ट्रा पैसे नहीं देने वाला हूँ, क्योंकि आप क्लचलेस शिफ्टिंग करके ना सिर्फ क्विक शिफ्टर जैसा ही काम कर सकते हैं बिना पैसा खर्च करे, बल्कि आपकी जो राइडिंग स्किल्स हैं वो भी कहीं ना कहीं ऐसी चीज़ों से इंप्रूव होती हैं। अब बात करते हैं हार्ट ऑफ द मैटर की। अब engine की बात मैंने सबसे लास्ट में क्यों करी है, उसका रीज़न ये है कि इस engine के बारे में aprilia ने कुछ ज़्यादा रिवील नहीं करा, खाली ये बताया है कि ये रफली 48 एच पी या बी एच पी प्रोड्यूस करता है। मतलब इन्होंने तो 35 किलोवाट बताया है, बट उसको जब आप एच पी बी एच पी में कन्वर्ट करोगे तो वो 47 पॉइंट समथिंग समथिंग आता है, तो वो ऑलमोस्ट 48 बी एच पी के समथिंग ही आता है। अब टॉर्क मेंशन नहीं कर रखा है, अब ये पावर कौन से आरपीएम बैंड पर आती है, मतलब पीक पावर कितने आरपीएम पर आती है वो भी नहीं बता रखा है, ना ही engine से रिलेटेड कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है वो दी है। खाली ये बताया है कि डुअल ओवरहेड कैमशाफ्ट है एंड लिक्विड कूल्ड है। एंड दो चीज़ें और इस engine के बारे में मैं मेंशन करना चाहूँगा। पहली तो है कि ये जो engine है ये एक लोड बेयरिंग पार्ट है, मींस ये मोटरसाइकिल का जो ओवरऑल स्ट्रक्चर है उस स्ट्रक्चर का ही एक पार्ट है, यानी कि जो हैंडलिंग है इस मोटरसाइकिल की वो कहीं ना कहीं बेटर होने वाली है इसकी वजह से, बिकॉज जो engine है वो भी उस फ्लेक्स को कहीं ना कहीं कंट्रोल करेगा। और ये इस मोटरसाइकिल के लाइट वेट होने के पीछे का राज भी है, क्योंकि अगर आप engine को ही as a structure part use करते हैं तो आपको चैसी में और ज़्यादा जो मेटल है वो यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है और वहाँ पर आप वेट सेविंग कर लेते हैं। और दूसरी जो चीज़ है जो कि किसी ने कहीं पर मेंशन नहीं कर रखी है, लेकिन जब मैंने ध्यान से लाइन बाय लाइन पढ़ा तो मुझे ये लग रहा है कि ये जो कहना चाह रहे हैं वो ये बोल रहे हैं कि engine with dual camshaft timing, Dual camshaft timing means कि कैमशाफ्ट के जो लोब्स हैं उनमें डुअल टाइमिंग्स हैं, और ये साधारण भाषा में वीवीए है, वेरिएबल वाल्व एक्चुएशन। और ये कहीं ना कहीं इस मोटरसाइकिल की जो परफॉर्मेंस है उसको अलग लेवल पर लेकर के जाने वाला है, क्योंकि एक सर्टेन आरपीएम तक इंजन से एक कैम प्रोफाइल पर चलेगा और उस आरपीएम के बाद में इंजन दूसरी कैम प्रोफाइल पर चलेगा, जो कि कहीं ना कहीं इस मोटरसाइकिल की जो फ्यूल एफिशिएंसी एंड रिलायबिलिटी है उसको डेफिनेटली इंप्रूव करने वाला है। तो जब आप आराम से चल रहे हैं या हाईवे क्रूजिंग कर रहे हैं तो आपकी जो, uh, I would say less aggressive profile है वो एक्टिवेटेड रहेगी एंड इंजन चिल करता हुआ चलेगा। एंड जब आपको थोड़ा फन करना है तो all you have to do is just down shift a bit, RPM थोड़े से ऊपर जाने दीजिए एंड जो अग्रेसिव कैम प्रोफाइल है वो एक्टिवेट हो जाएगी and the bike will shoot. And अब लास्ट में बारी आती है कुछ एक एजम्पशंस करने की। तो पहला एजम्पशन रहेगा वो ये कि इसकी जो क्यूबिक कैपेसिटी है वो aprilia ने थैंक्स टू देम रिवील नहीं करी है, बट 457 जो नोमेनक्लेचर है उससे मुझे ऐसे लग रहा है कि ये जो इंजन है ये 457 सीसी का हो सकता है, बाकी अभी मैं कंफर्म नहीं कह सकता वो चीज़। दूसरी जो चीज़ है एजम्पशन करने वाली वो ये है कि इसकी प्राइसिंग क्या रहेगी। अब अगर फ्रैंकली बताऊं तो ये मोटरसाइकिल अगर इंपोर्ट होकर के आती है as a C B U unit, मतलब कंप्लीट बिल्ड यूनिट, तो इसकी price 5-6 लाख से ऊपर ही जाती डेफिनेटली, क्योंकि टैक्सेस वगैरह और फिर सी बी यू जो यूनिट्स होती हैं वो जनरली इतनी महंगी हो ही जाती हैं इस कैटेगरी में। लेकिन अच्छी चीज़ ये है कि ये india में बन रही है और आई थिंक जितना मुझे समझ में आया है ये सारे इंटरनेशनल मार्केट के लिए भी india में ही बन रही है। तो ना सिर्फ india को जो लेबर है उसका बेनिफिट मिल रहा है, मतलब ऑब्वियस सी बात है ये बाहर की कंपनी है, india में अगर इनका प्लांट है तो हमें कहीं ना कहीं एज एन इंडस्ट्री डेफिनेटली इस चीज़ में हेल्प हो रही है, थोड़े बहुत लोगों को रोज़गार मिलेगा जो कि अच्छी चीज़ है। लेकिन जो दूसरा बेनिफिट है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है and that is going to be the price. अब बहुत से लोग बोल रहे हैं कि ये 5 लाख के समथिंग होगी, 4 लाख के समथिंग होगी। देखो मैं जो बात है ना वो सीधी सीधी बोलता हूँ, ट्विन सिलेंडर मोटरसाइकिल है एंड अगर aprilia ने इसको 4.5 लाख on road से नीचे नीचे रख दिया ना तो ये बहुत सही बिकने वाली है। और अगर गलती से उन्होंने ये 4 लाख से नीचे on road दे दी तो भाई साहब मैं आपको ऑन कैमरा बोल रहा हूं, अगर ये on road 4 लाख से नीचे रहती है तो ये बहुत तगड़ी सेल होने वाली है एंड ये बहुत सारी मोटरसाइकिल्स का मार्केट खाने वाली है, क्योंकि इसमें जो इक्विपमेंट है, जो आर्टिलरी है, जिस हिसाब से ये दिखती है, एंड I am sure कि aprilia की जो एग्जॉस्ट नोट है वो भी, हालांकि ये ट्विन सिलेंडर है बट स्टिल कुछ तो इंटरेस्टिंग रहेगी। तो इन सारे फैक्टर्स को दिमाग में रखते हुए, कंसिडरिंग कि ये थोड़ा सा प्रीमियम कैटेगरी का ब्रांड है,
I think ये मोटरसाइकिल बहुत सही बिकने वाली है, लेकिन वो कंप्लीटली प्राइस गेम पर डिपेंड करता है, क्योंकि उसके अलावा aprilia के फेवर में india में कुछ नहीं है। अब यहीं पर मैं मेरे एक्सपीरियंस से कुछ चीज़ें हैं जो कि बताना चाहूँगा। पहली है aprilia का सर्विस नेटवर्क इतना ज़्यादा खास नहीं है, ना ही इनका जो सेल्स नेटवर्क है वो इतना ज़्यादा खास है। कुछ एक गिनी चुनी सिटीज़ में इनकी डीलरशिप्स हैं और वहीं पर इनके सर्विस सेंटर्स हैं, तो वो एक सबसे बड़ा कंसर्न है। दूसरा, पार्ट अवेलेबिलिटी, हालांकि ये india में मैन्युफैक्चर हो रही है तो I think इतना ज़्यादा इशू नहीं होना चाहिए पार्ट्स का, but still part availability as in की जैसे मेरे जैसा बंदा है वो अगर खुद अपनी बाइक को रिपेयर करना चाहता है तो I think वो पॉसिबल नहीं होने वाला है। एंड इस कैटेगरी के जो बाइक एंथुसियास्ट हैं वो मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि DIY type के बंदे होते हैं। बाकी चलो ये एक पर्सनल सब्जेक्टिव मैटर है, किसी के लिए ये चीज़ मैटर कर सकती है, किसी के लिए नहीं कर सकती है। लेकिन जो चीज़ aprilia की सबसे गलत है वो जनरली सारे इटालियंस पर ही अप्लाई होता है, इनकी रिलायबिलिटी। अब हालांकि चीज़ें ऑब्वियस सी बात है, टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट्स हुए हैं तो सुधरी हैं, लेकिन इतनी भी नहीं सुधरी हैं। तो एक जापानीज मोटरसाइकिल के कंपैरिजन में मुझे नहीं लगता कि aprilia रिलायबल रहेगी। तो ये चीज़ हमेशा दिमाग में रखना, अगर प्लान कर रहे हो इस मोटरसाइकिल को लेकर के, तो जितना भी इसका वारंटी पैकेज मिलता है वो सारा का सारा ले लेना, क्योंकि चांसेस हैं कि इस मोटरसाइकिल में इश्यूज हो सकते हैं।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।